शब्द है।
नमस्कार, मैं कुसुम प्रसाद आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आप सभी देख पा रहे हैं हमें ई विद्या चैनल नंबर 10 पर। तो स्टूडेंट्स, हमारा ये सत्र हिंदी का है कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए। और आज हम कौन सा टॉपिक लेकर आए हैं, तो आज हम जानने वाले हैं जो हमारा विषय है साहित्यिक विधाओं का अंतर संबंध और शिक्षण। इस पर हमें और प्रकाश डालेंगे हमारे आज के expert doctor Pramod Kumar Dubey sir. Sir, हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं, नमस्कार।
धन्यवाद।
सर हैं रिटायर्ड प्रोफेसर, भाषा शिक्षा विभाग NCERT से। तो डियर स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, आप किस तरह से अपनी प्रतिक्रियाएं, अपने विचार, अपने सुझाव दे सकते हैं, आप नोट कीजिए। आप हमें कॉल कर सकते हैं आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ पर, और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। We are conducting these session as a part of Jan Bhagidari or People's Participation for G20 initiative. We are proud that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India G20 presidency would be a watershed moment in our history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. तो आइए शुरुआत करते हैं इस सत्र का और रुख करते हैं हमारे expert doctor Pramod Kumar Dubey sir की तरफ। सर, आज हम जानने वाले हैं साहित्यिक विधाओं का अंतर संबंध और शिक्षण। तो सर, इस शीर्षक पर ही प्रकाश डालिए सर।
धन्यवाद। विधाओं के अंतर संबंध, तो साहित्य की कौन कौन सी विधाएँ हैं? गद्य है, पद्य है, निबंध है, रेखा चित्र है, नाटक है, एकांकी है, ये सभी अलग अलग दिख रहे हैं। और आपके पाठ की पाठ्य पुस्तक में ये सभी विधाएँ दी हुई हैं। और आप साहित्य के विद्यार्थी हैं, यानी कि आप एट्थ के बाद नाइन्थ में, और नाइन्थ टेंथ, फिर एलेवेंथ ट्वेल्थ, फिर ग्रेजुएशन की दुनिया में जाएँगे। इसलिए विधाओं के बारे में जानना आवश्यक है। और जैसे आप जानते हैं कि दुनिया जब एक ग्लोबल गांव हो चुकी है, माने विश्व ग्राम्य की कल्पना आपके वसुधैव कुटुंबकम, तो क्या पूरे, पूरा, पूरी दुनिया एक गांव की तरह आपस में जुड़ रही है। यानी इंग्लिश हिंदी के साथ है, हिंदी अपनी सभी भारतीय भाषाओं के साथ है, फिर भाषाओं में कोई आपसी भेद नहीं होता। वैसे ही विधाओं में भी आपस में बहुत तालमेल होता है। जैसे आप कहानी सुनते हैं तो कहानी में दो पात्र आपस में जब बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि यह नाटक है। वैसे ही जब नाटकों में कोई प्रसंग आता है या आप फिल्म देखते हैं तो उसमें क्या देखते हैं कि संवाद के बाद दृश्य और फिर गीत, गीत और नृत्य। नाटकों में भी गीत होता है। उसी तरह से संगीत आ गया नाटक में, फिर नाटकों में कथानक होता है, रसभाव होता है, छंद होता है। इस तरह से कविताओं में चित्र होता है। जैसे पिछली बार आपने ऐसी कविताएं पढ़ी हैं। उसी तरह से कविताओं में संगीत होता है। तो संगीत में जैसे अभी आप दसवीं कक्षा में सूर पढ़ते हैं और तुलसी पढ़ते हैं, तो तुलसी भी गाए जाते हैं, उनके पदों को गाया जाता है। ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया। तो संगीत के बहुत बड़े ज्ञाता थे सूरदास और संगीत के बहुत बड़े ज्ञाता थे तुलसीदास जी। तो विनय पत्रिका देखिएगा तो सब में राग लिखा हुआ है कि इस राग में यह पद गाया जाता है। उसी तरह से सूर सागर देखिएगा तो सभी संगीतबद्ध पद मिलेंगे। इसीलिए मीरा को गाया जाता है, तुलसी को गाया जाता है और कबीर या फिर सूर को गाया जाता है। यानी कि पूरे मध्यकालीन भक्तिकालीन साहित्य में संगीत भरा हुआ है। इसी तरह से जब आप रीतिकालीन कविताएं पढ़िएगा, जैसे आप बिहारी को पढ़, पढ़ते हैं, देव को पढ़ते हैं, तो उसमें चित्र मिलेंगे। और ये चित्रात्मकता पिछले दिनों आपने केदारनाथ अग्रवाल की कविता में पढ़ी थी। इसी तरह से बहुत सारी कविताओं में लगेगा कि बिल्कुल चित्र है, छाया हुआ है। उसी तरह से संगीत छाया हुआ है, लय छाए हुए हैं, दृश्य छाया हुआ है। ऐसी जो रचनाओं के भीतर आपसी संबंध है कि कविता में संगीत है, कविता में चित्र है, कहानी है तो उसमें संवाद है, संवाद में नाटक है, और जितनी चित्रात्मकता जो जैसे रेखा चित्र जिसको कहा जाता है, संवाद में क्या क्या होता है, उसमें इंटरव्यू भी होता है जिसको हम कहते हैं साक्षात्कार। आप बताइए कि जब आप वहाँ गए थे तो क्या देखा था? तो इंटरव्यू चल रहा है। तो ये जो अलग अलग विधाएँ हैं, वो सारी विधाएँ गद्य पद्य जितनी अलग अलग चीज़ें आप देख रहे हैं, वो सब एक दूसरे में शामिल भी हैं। उसी तरह से भाषा भी बिल्कुल स्वाधीन सत्ता नहीं है, माने एकदम हिंदी हिंदी नहीं होती। हिंदी में गांव की बोली होती है, देशज विदेशज शब्द होते हैं, अंग्रेजी के भी शब्द आ जाते हैं जो हिंदी के स्वभाव में प्रकृति में अपना रूप विलीन कर देते हैं। जैसे ग्लास, तो उसका गिलास हो गया ना। आज पेन, बॉल पेन, कुछ भी आप कहते हैं तो ये जो आप कहते हैं तो वो जो आप कह रहे हैं वह एक तरह से कहीं न कहीं एक अंतर संबंधों की बात हो रही है। जो जितनी चीज़ें हैं वो सब अंतर संबंध में हैं। अंतर संबंध से क्या मतलब कि अगर भाषा है तो उस भाषा में विभिन्न तरह के शब्द हैं और विभिन्न तरह के अर्थ हैं। उसी तरह से उसके साहित्य में भी विभिन्न तरह की विधाएं हैं और उन विधाओं में आपसी संबंध है। इन बातों को कहने की ज़रूरत क्या थी, इस, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य यह है कि जब हम कविता को एक पाठ मानकर एक परीक्षा की दृष्टि से पढ़ते पढ़ाते हैं तो क्या पढ़ते हैं? शब्दार्थ क्या है, भावार्थ क्या है, और वह कविता पढ़ने पढ़ाने में तनाव उत्पन्न करती है कि इसका अर्थ क्या है, अर्थ समझो, और आपका शिक्षक भी उसी दबाव से पढ़ाता है। एग्जाम देना है, इम्तहान देना है, नंबर लेना है, इसका अर्थ करो। कवि ने कविता इसलिए नहीं लिखी थी। सालिम अली की का चरित्र आपने नाइन्थ पिछली कक्षा में पढ़ा था। तो सालिम अली क्या कह रहे हैं? पक्षियों के एक अध्येता थे, पक्षियों पर वो काम करते थे। क्या कह रहे हैं कि हम पक्षियों को अपनी नज़र से देखते हैं, आदमी अपनी नज़र से पक्षियों को देखता है। तो आप कहेंगे कि हर लोग तो अपनी ही नज़र से देखते हैं। नहीं, उनका कहना ये है कि पक्षियों की को पक्षियों की नज़र से देखिए, कविता को कविता की नज़र से देखिए। यानी पक्षी क्या सोचकर बोलती है, क्यों बोलती है, उसके बोलने में कौन सा संगीत होता है। जैसे कोयल बोल रहा है, किस स्वर में बोल रहा है, तो संगीत के पंचम स्वर में बोल रहा है। तो आप कोयल के बोली को एक रुचि से, आनंद से सुनते हैं। ज्यों ही आपने कोयल की नज़र से कोयल को देखा, जैसी वह है, जो उसमें गुण है, उसका जो रूप रस भाव है, आपने वैसे देखा, तो पक्षी को पक्षी की तरह देखने की बात सालिम अली जो कह रहे हैं वो सिद्ध हो गई, जो पाठ आपने पढ़ा है। इसी तरह से जब कविता को कविता की नज़र से आप देखते हैं, हमारा शिक्षक हमें कविता को पढ़ाने पाठ की तरह नहीं, कविता की तरह बताता है कि कविता को कविता की तरह देखो तो क्या होता है, बोझ नहीं बनता है। और वह आपको अनेक अनुभवों से आप ही में आप ही देख रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं, उससे जोड़कर वह कविता आपको जीवन के एक स्वाद में, एक रस में जोड़ देती है। तो ये जो पाठों में सिर्फ पाठों की तरह पढ़ने की बात है, यह साहित्य के लिए उचित नहीं है। इसलिए जब कहानी पढ़ते हों तो कहानी में जहाँ नाट्य संवाद आ रहा है, आपस में दो पात्र बात कर रहे हैं, तो आप उसको नाटक की तरह देखिए। जहाँ कोई किसी ऐसे दृश्य का वर्णन हो रहा है, कोई नदी है बह रही है, कोई पक्षी उड़ रहा है, दूर पर्वत दिख रहे हैं, झरना गिर रहा है, कोई भी प्राकृतिक दृश्य है, उसको कविता की तरह देखिए। कहानी है, उपन्यास का है, रचना है, उसमें कविता की भी दृष्टि है, केवल गद्य नहीं, उसमें पद्य भी है। जब पूरे सांगोपांग सभी अंगों से, सभी दृष्टियों से, खुले मन से जब आप पाठ को देखेंगे तो आप उसमें डूबेंगे। तो शिक्षण जो है वह तनाव मुक्त रुचिकर होगी। ये बहुभाषिक दृष्टि और विधाओं के अंतर संबंध से आपको लाभ होगा। माने आप कहते हैं कि भाई ये ग्लास जो है अंग्रेजी है और गिलास हिंदी है, पेन अब हिंदी हो चुकी है तो कलम भी कही है, वो भी कभी उर्दू थी। तो कलम जो उर्दू शब्द है उसके बाद ये आ गई, लेखनी थी तो लिखना जिससे लिखा जाता था उसको लिखनी कही जाती थी। तो इस तरह से शब्द भी आपस में रूप बदलते हैं। बड़े सारे शब्द जो आपके यहाँ, आपके जैसे हिंदी में, आपके गाँवों में प्रचलित शब्द हैं, वो अंग्रेजी की डिक्शनरी में जा रहे हैं और बहुत सारी अंग्रेजी के शब्द आपके जीवन का अंग बन रहे हैं और उसके लिए आप कोई भी आवश्यक नहीं समझते कि इसका कोई हिंदी होना चाहिए। अगर आवश्यक नहीं है तो हिंदी बनाने की ज़रूरत ही नहीं है, वही हिंदी है जो आप व्यवहार में प्रयोग कर रहे हैं। तो इस तरह भाषाओं में अनेक भाषा, वैसे ही विधाओं में अनेक विधा आज के राष्ट्रीय शिक्षा नीति का अंग हो चुका है। माने उसमें भी बहुभाषिकता की बात हुई है, उसमें भी विविध भाषाओं, विविध विधाओं को एक साथ जोड़ने की बात हुई है। अगर आप भारतीय भाषा के लोग हैं तो अन्य जो हमारी भारतीय भाषाएँ हैं वह सब हमारे साथ ही चल रही हैं और उनको भी उसी तरह से हम अपना सहयोग मानते हैं, सहयोगिनी मानते हैं या अपने साथ मानते हैं। हिंदी जैसे हर जगह की अपनी हिंदी, अपना टोन, अपना ढंग, रंग होता है, तो विविध तरह की छटाएं हो गई हिंदी में। वैसे ही विधाओं में कोई गीत लिखता है, कोई दोहे बनाता है, कोई मुक्त छंद में लिख रहा है, लेकिन उसमें एक लय है, तो वह जो लय है, चित्र है, उसमें उसी तरह का छंद है। आप गाना है, नहीं गाना है, किसी तरह से भी आप पढ़िएगा तो उसमें एक लय का अनुभव होगा। इसलिए कविताओं में गीत होना है, संगीत होना, इसका जब आप आस्वाद लेते हैं तो आप सिर्फ यह नहीं जानते, इस विषय में नहीं जानते कि इसका शब्दार्थ क्या हुआ, इसका भावार्थ क्या हुआ, इसमें कौन सा प्रश्न बन रहा है, यह नहीं, उसको विधा को एक कला के रूप में देखना। ऐसा नहीं होता कि हम किसी दृश्य को देखते हैं तो उसका हर हर अर्थ समझने की कोशिश करते हैं, बस अच्छा लग रहा है कि नहीं, सराहना करते हैं। ऐसे ही किसी स्वाद को लेते हैं, कोई मिठाई खाते हैं तो ये कैसे बनी हुई मिठाई है, इसको तोड़ फोड़ नहीं करते हैं, बस उसका आनंद लेते हैं। कविता में शब्दार्थ, भावार्थ तक जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, परीक्षा के लिए जैसे भी उपयोग हो वह तो ठीक है, लेकिन विद्यार्थी के जीवन में पढ़े हुए पाठों का मतलब सिर्फ यही नहीं होता कि वह परीक्षा में क्या उत्तर दे रहा है, वो तो सामान्य ढंग से ही उत्तर दे देगा। और अन्य विषयों के साथ जब साहित्य पढ़ाया जाए तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, भूगोल, इतिहास की तरह उसको बोझिल बनाया जाए, उसको वस्तुनिष्ठ ढंग से पढ़ाया जाए तो और बोझ हो जाता है, तब उसका अर्थ समझ में नहीं आता। लेकिन लय, ताल, सौंदर्य बोध से जब उसको सराहना की दृष्टि से पढ़ते हैं तो उसमें अनेक अर्थ, अनेक भाव उत्पन्न होते हैं और यह शैक्षिक उद्देश्य से परम आवश्यक है। पढ़ने पढ़ाने की नज़रिया क्या होनी चाहिए, आज हमने सोचा कि इसी विषय पर अपने विद्यार्थियों, शिक्षकों, श्रोताओं से बातचीत करेंगे। तो देखिए, कोई ऐसा पाठ लीजिए, जैसे दसवीं कक्षा में क्षितिज भाग दो में तुलसीदास की कविता है और रामचरितमानस से ली हुई है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद। उसको आप मंच पर नाटक कर सकते हैं। तो अगर आपने उसका नाटक बनाया और आपस में संवाद किया, कोई लक्ष्मण बना है, कोई राम बना है, कोई परशुराम बना हुआ है, तो वह नाटक जीवन भर याद रहेगा और कभी भी आपको बोझ नहीं बनेगा, वो आनंद का विषय होगा। अब उसका कोई अर्थ है, उसका कोई विमर्श है, उसकी कोई विचारधारा है, इन बातों को नहीं। कविता कविता है, उसका आनंद लीजिए। तो इसमें राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में क्या बात आई कि उसमें नाटक है। अब सूर्यकांत त्रिपाठी निराला कवि हैं, आधुनिक कवि हैं, नागार्जुन भी प्रगतिशील कवि हैं। उसी तरह से आप अन्य पाठों को भी, गद्य पाठों को भी देखिएगा तो पाइएगा कि अलग-अलग नाम से कोई कवि है, कोई नाटककार है या कोई गद्यकार है। गद्यकार में कोई निबंधकार है, जैसे द्विवेदी जी, हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, तो ये कवि हैं, ये और ये निबंधकार हैं। लेकिन वास्तविकता यह है कि जो कवि है वह भी निबंधन करता है, माने छंद कैसे बनाया जाता है ये उसमें मिलेगा। इसी तरह से जो गद्यकार है वह भी एक काव्यात्मक भाव से लेखन करता है, तो उसमें भी आपको क्या मिलेगा कि काव्य का बोध हो रहा है।
बिना काव्य के बोध के, माने गद्यम कवीनाम निकषा वदंती, गद्य लेखक को क्या कहा गया? कवि कहा गया। और कहा गया कि कवि जो होता है उसकी कसौटी है गद्य लेखन। हमारी हजारों बरस की परंपरा में, साहित्य में विधाओं के अंतर संबंध पर, माने कविता, कहानी, नाटक अलग-अलग होते हुए भी आपस से संबंधित हैं, इस बात को प्रमाणित करने के लिए एक वाक्य मैंने कहा कि कवियों का की कसौटी क्या है? गद्य लेखन। वो गद्यकार कवि कवि नहीं है आपके आज के पैमाने पर, लेकिन अगर कवि है तो उसका गद्य पढ़िए। आप लोग आठवीं कक्षा में नागार्जुन का गद्य पढ़ा होगा। उस गद्य में बिल्कुल लगता है जैसे काव्य है। इसी तरह से उनकी अन्य रचनाओं में, गद्य रचनाओं में भी पढ़िएगा तो काव्य ही दृष्टिगोचर होगा। वैसे ही बहुत सारे उपन्यासकार हैं जिनमें बिल्कुल काव्य की तरह ही, कविता की तरह ही गति है। यह देखिए जानना क्यों जरूरी है, ये मैं स्पष्ट कर रहा हूँ। पाठ तो आपने पढ़ा है, दूसरे हमारे विद्वान शिक्षकों, प्रोफेसरों ने आपको पढ़ाया है, शिक्षक भी पढ़ा रहे हैं, लेकिन जब कोई विशेष बात हो तो निश्चित रूप से ही उस पर विचार करना चाहिए कि एनसीएफ 2005 के आधार पर बनी हुई ये पाठ्य पुस्तकें, आप देखेंगे कि एक पाठ दूसरे पाठ से कोई संबंध बनाता है, कोई एक थीम है जिस पर सभी रचनाएं एक साथ केंद्रित होती हैं, कोई एक विचार है। जैसे मान लीजिए कि पिछले क्लास कक्षाओं में आपने पढ़ा होगा वसंत भाग तीन, तो देखिए कि एक चिट्ठी है, चिट्ठी है तो चिट्ठी पर कविता भी है और लेटर बॉक्स है, फिर चिट्ठी पर उसकी कहानी भी है, तो कविता भी है और लेख भी है, डाकिया है, फिर उसके से, से संबंधित जो लेटर बॉक्स है, ये सब चीज़ें क्यों डाली गई हैं? क्योंकि विभिन्न तरह की विधाओं का एक केंद्रीय विषय हो चिट्ठी।
इस तरह बिखरी बिखरी हुई ना होकर एक थाली में ही जितने भोजन के के प्रकार हैं, दाल है, चावल है, रोटी है, विभिन्न तरह की चटनी और सब्जियां हैं, सब आप मिलाकर खाते हैं ना, छह रसों में भोजन करते हैं। इसी तरह से नौ रसों में आप साहित्य पढ़ते हैं।
जी सर। और सर आज आपने काफ़ी विस्तार से हमें बताया, आज का जो टॉपिक था साहित्यिक विधाओं का अंतर संबंध और शिक्षण। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ आए और हमारे स्टूडेंट्स और लर्नर्स को इतनी बहुमूल्य जानकारी दी।
धन्यवाद।
धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
और स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और जाने से पहले एक इन्फॉर्मेशन साझा करना चाहते हैं। NCERT text books for 2023-24 are available throughout the country and these textbooks may be purchased directly from the NCERT sale counters located at New Delhi, Ahmedabad, Bengaluru, Kolkata and Guwahati. And these sale counters will be functional on all the weekdays including gazetted holidays, Saturdays, Sundays from 9:30 a.m. to 6 p.m. And you may also place order for the books online. Uh, our website is ncertbooks.ncert.gov.in and these books will be delivered at your doorstep without any delivery charges. And if you want the soft copy of the books in PDF version, you can also download it for free from NCERT, Diksha, ePathshala website and mobile app. So dear students and learners, please visit the website ncert.nic.in to know more about the authorized vendor. और इसी के साथ हमारा आज का ये सत्र ही संपन्न होता है, लेकिन आप कहीं मत जाइए, अब से कुछ ही पलों में आप देख पाएंगे मैथमेटिक्स का सेशन कक्षा 9 के विद्यार्थियों के लिए। तो जुड़े रहिए ई विद्या चैनल से और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।